हर हर महादेव दोस्तों, स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल में। आज बात करेंगे रोजाना पूजा पाठ करने वालों को उनके जीवन में ऐसा क्या करना चाहिए जिनसे उनका जीवन सफल हो सके, देव तरंगे उनके पास आ सके और दिव्य शक्तियाँ उनके घर में, उनके शरीर में आ सके और नेगेटिव ऊर्जा उनके घर से बाहर जाए। देखिए, जब भी आप पूजा करते हैं और अनुष्ठान करते हैं, यज्ञ करते हैं, हवन करते हैं या फिर मंत्र जाप करते हैं, दिया प्रज्वलित करते हैं, तो ये सारी बातें आपको आपके इष्ट देव से जोड़ती है और वो ब्रह्मांडीय ऊर्जा आप तक कनेक्ट होती है, जिसके कारण आपके घर से नकारात्मक शक्ति निकलना शुरू हो जाती है। दुख, रोग, टेंशन, जितनी भी जगत की, संसार की परेशानियां हैं, वे सारी आपके शरीर से, आपके घर से निकलना शुरू हो जाती है। तो बहुत ही श्रद्धा, बहुत ही भाव से हम अपने इष्ट देव को मानते हैं, पूजते हैं, उनकी ज्योत प्रज्वलित करते हैं, मंदिर जाते हैं, व्रत करते हैं, अनुष्ठान करते हैं और तरह तरह के दान हम जो है देते हैं। अगर आप चाहते हो कि आपकी रोजाना पूजा पाठ करने की विधि से जितनी भी देवीय शक्ति की तरंगे हैं, ऊर्जा है, वो आप तक कनेक्ट हो, तो आपको कुछ कार्य अपने दैनिक जीवन में अपनाने होंगे। इनसे आपके घर में पॉजिटिव एनर्जी आना शुरू हो जाएगी। पहला कार्य, आपको ब्रह्म मुहूर्त में उठना शुरू करना होगा और ब्रह्म मुहूर्त का समय होता है तीन बजे से पाँच, साढ़े पाँच बजे के बीच का। और जो लोग ब्रह्म मुहूर्त में उठते हैं वे अच्छे से नहा धो करके पूजा प्रार्थना करें, अपने इष्ट देव के मंत्र जाप करें, भोग दें, अखंड दीपक उनका प्रज्वलित करें कम से भी कम ग्यारह दिन का शुरुआत में। और फिर जब धीरे धीरे आप जब धीरे धीरे आपका समय बढ़ता चला जाएगा तो आप एक दिया प्रज्वलित कर सकते हैं और सुबह शाम आप दिया प्रज्वलित कर सकते हैं। बात कर लेते हैं दूसरे कार्य के बारे में। देखिए, आप जब भी ब्रह्म मुहूर्त में उठते हैं तब आप अपने इष्ट देव के जो भी मंत्र जाप करते हैं, जो भी पूजा करते हैं, आराधना करते हैं, आरती करते हैं, तो आपको संकल्प लेकर के अपनी पूजा, अपने जो भी कार्य है पूजा पाठ के, वो आपको करने हैं। संकल्प आप संकल्प कैसे लेना है, राइट हैंड में आपको थोड़ा सा जल रखना है और बिना टूटे हुए चावल रख के दाने आपको रख लें पाँच से सात, और अपना नाम, अपने मम्मी पापा का नाम, जगह का नाम बता करके आपको ज़मीन पर छोड़ देने हैं। साथ ही आपको प्रार्थना करनी है कि जो मैं मंत्र जाप कर रहा हूँ, पूजा कर रहा हूँ, आरती कर रहा हूँ, चालीसा कर रहा हूँ, ये मेरे इष्ट देव तक ही पहुँचे, कृपया इस पर कोई नकारात्मक शक्ति इसको ग्रहण ना करे बीच में। ऐसी प्रार्थना आपको अपने इष्ट देव से करनी है। बात कर लेते हैं अगले कार्य के बारे में। देखिए, जब आप शाम की पूजा करना शुरू करेंगे, शाम को आप पूजा करेंगे, तो जब आप अपने इष्ट देव की जोत लगाएंगे, उसको तो आपको जोत को लगा देना ही है। उसके साथ में आपको ग्यारह दीपदान अपने पूजा के स्थल पर आपको अवश्य रूप से करने हैं।
और संकल्प लेकर के भी आपको दीपदान करना है और थोड़ा सा आपको वहाँ पर जल भी रख देना है। जितने भी दिए आप जलाते हैं सब में एक एक लौंग आप डाल देना, एक एक मिश्री का डाल दाना आप उसमें डाल देना। साथ ही आप प्रार्थना करना अपने इष्ट देव से कि आपके घर पर जो कोई नकारात्मक शक्ति है या फिर किसी को ज़्यादा बीमारी रहती है या फिर ध्यान नहीं लगता है या फिर अच्छे से आप पूजा पाठ नहीं कर पाते हैं, बीमार रहते हैं, तो आप प्रार्थना करिए अपने इष्ट देव से कि मेरे द्वारा किया गया दीपदान आप स्वीकार करें और मेरे घर से नकारात्मक शक्ति को निकालें, या फिर आपकी जो मनोकामना है उसके लिए भी आप इस कार्य को कर सकते हैं। आप देखेंगे आपके ग्यारह दिन का आप जब संकल्प लेकर के इस कार्य को करेंगे तो आपका काम जो है वो ग्यारह दिन के अंदर ही बन जाएगा। अगली चीज़, शाम के समय सूर्य अस्त होने के बाद में आपको इस कार्य को करना है। अपने घर की मुख्य दरवाजे पर आपको एक दीपक रखना है। जो लोग बाहर रख सकते हैं वो गेट के बाहर आप रख सकते हैं, और जो लोग ये सोचते हैं कि भाई उनके गांव मोहल्ले वाले कुछ कहेंगे, आसपास पड़ोस के कुछ आदमी बात बनाएंगे, तो वो अपने जो मेन गेट बंद होता है आपका, आप वहाँ पर भी उसको कर सकते हैं। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जब आप दिया प्रज्वलित कर रहे हो अपनी दहलीज पर, तो आपका मुख आपके घर की तरफ होना चाहिए। और साथ में आपको वहाँ पर एक अगरबत्ती या फिर धूप बत्ती भी जला देनी है। थोड़ा सा जल आप वहाँ पर रख दें। दहलीज पर जो दीपदान किया जाता है वो आपकी कुल देवी के लिए किया जाता है। साथ ही वहाँ पर भी आप प्रार्थना करें और एक दिया आप तुलसी माँ के पास भी अवश्य रूप से रखें, क्योंकि विष्णु भगवान को तुलसी माँ बहुत ज़्यादा प्रिय है। और सुबह और शाम आप हनुमान जी की अवश्य रूप से एक जोत प्रज्वलित करें। साथ ही आप चालीसा करें। चालीसा को आप एक टाइम में सात बार करें। एक जल का लोटा भर करके आप हनुमान जी के पंचमुखी जो प्रतिमा होती है उसके सामने रखें, नहीं तो जिन लोगों के पास वैसे नॉर्मल हनुमान जी की मूर्ति है वो भी आप रख सकते हैं। आपको कोई अलग से बाहर से लाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जो जितनी पुरानी तस्वीर होती है बाबा की या फिर भगवान की, जितने भी आपके भगवान हैं, आपके इष्ट देव हैं, जितनी भी पुरानी तस्वीर आपके घर में होती है, प्रतिमा आपके घर में होती है, तो वो अच्छी होती है। आपको बाहर से लाने की आवश्यकता नहीं है, उसी की आप पूजा कर सकते हैं। हनुमान जी की आपको पूजा करनी है, चालीसा करनी है सात बार, और जितनी बार भी आप जो है हनुमान जी की पूजा करेंगे उसमें आपको फूंक मारनी है जल के लोटे में। चालीसा पूरी होने के बाद में आपको जल के लोटे को पूरे घर में फैलाना है और छिड़कना है, और साथ ही आपको प्रार्थना करते रहना है कि जो मेरे घर में नकारात्मक शक्ति है इसको घर से बाहर निकाले, अच्छी पॉजिटिव एनर्जी मेरे घर में हो, हनुमान जी की तरंगे, हनुमान जी की शक्तियाँ मेरे घर में आएँ। और जय श्री राम, जय श्री राम, हनुमान जी महाराज का जय जयकारा आपको करते हुए अपने लास्ट के कमरे से अपने मेन गेट तक आपको जल छिड़काव करना है। साथ ही उसके बाद आपको जितने भी आपके घर के मेंबर हैं सबको आपको जल पिलाना है। इन कार्य को करने से आपके घर में सुख शांति समृद्धि का वास होगा और आपकी जो दैनिक रूप से पूजा पाठ करने की स्थिति है वो भी सुधर जाएगी। आपका पूजा में मन लगना शुरू हो जाएगा, धार्मिक कार्य में मन लगना शुरू हो जाएगा और पॉजिटिव एनर्जी आपके घर से, आपके शरीर से बहुत ही ज़्यादा कनेक्ट होना शुरू हो जाएगी। मुझे आशा है वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को ज़रूर दबाया करें ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो।